RPSC AE की रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुकी है। तो Rajasthan लोक सेवा आयोग की तरफ से एई के लिए टोटल 1014 पदों पे भर्ती आई है, जिसमें सिविल के आपके आठ सौ छियासठ पद है टोटल यहाँ पे। तो इस वैकेंसी में आ, के बारे में हम एक ओवरव्यू बात करेंगे यहाँ पे, जिसमें कि आपके कितनी पोस्ट कहाँ पर है, आपका Exam Pattern क्या है, सिलेबस क्या है, इसके अलावा आपका Eligibility Criteria और इसके साथ ही साथ Other State वाली जो कन्फ्यूजन है वो सब चीज़ें। तो वैसे Other State अलाउ है, जनरल की जितनी भी सीटें हैं उन बॉयज की उनमें सब में Other State अलाउ है, ठीक है। और ऐसा कुछ नहीं है कि पाँच परसेंट सीटों पे ही अलाउ है, सौ परसेंट सीट्स पे अलाउ है जनरल की सीट्स पे। ओके, सो सारे जो बेसिक आपके कन्फ्यूजन है वो सारे इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। प्लस हम एक डिटेल वीडियो बनाएंगे जहाँ पे सिलेबस, Exam Pattern को अच्छे से एनालाइज करेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर के वेटेज और उनके लिए कौन सी बुक्स पढ़नी है, पिछली बार पेपर किस किस बुक से आया था उसका पूरा कंप्लीट एनालिसिस। सो सारी चीज़ें आपको मिलेगी। अभी के लिए आपको जल्दी से यहाँ पे देख लीजिए। तो देखो पी एच ई डी में आपके यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन है वो दे रखा है। इसके बाद में आपका यहाँ मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का है, इसके बाद आपका पी डब्ल्यू डी है, then आपका डब्ल्यू आर डी और पंचायती राज। पंचायती राज में एक चीज़ बताना होगा यहाँ पे आपको कि यहाँ पे सिविल और एग्रीकल्चर की वैकेंसी कॉमन होती है, और लेकिन पेपर अलग अलग ही होता है एक तरह से, और लास्ट में कंबाइंड मेरिट बनती है इस डिपार्टमेंट की। अगर आपने पिछली बार का भी रिजल्ट देखा होगा, दो हज़ार अठारह में लास्ट टाइम पे वैकेंसी आई थी जो कि कंप्लीट होने में ऑलमोस्ट चार साल ले ली थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। पहले अलग सिचुएशन थी, अभी एग्जाम पहले की बजाय थोड़े फास्टर होंगे। आप ये मान के चलिए कि जैसे पिछली बार चार साल में कंप्लीट हो गया था इंटरव्यू सारी चीज़ें, इस बार आप मान के चलिए कि मैक्स टू मैक्स दो साल, ठीक है, और भी उससे जल्दी भी हो जाए तो अलग बात है, ठीक है। सो आपका आपने अगर आपके पास डिग्री है सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, और कोई अलग से क्राइटेरिया है नहीं है। ऑल ओवर इंडिया अलाउ है। यहाँ पे देखो आप लिखा हुआ बीई और ठीक है डिग्री इन सिविल, तो वही है बीई बी टेक जिसने भी कर रखा है सभी लोग अलाउ है, ठीक है। आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन तो वो आपका मिनिमम इक्कीस वर्ष होना चाहिए, अधिकतम चालीस। इसमें आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा, जैसे अगर आप एस सी एस टी से आते हो तो आपको फाइव ईयर रिलैक्सेशन है। मतलब यहाँ पे जो अलग अलग क्राइटेरिया के साथ महिलाओं के लिए टेन ईयर्स हो गया, अनारक्षित की महिला है जनरल की उसके लिए पाँच साल हो गया, और विधवा वगैरह अगर कुछ है तो उनके लिए कोई एज लिमिट नहीं है, कभी भी भर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं आपके लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट की बात करूँ यहाँ पे, कुछ लोग पहले बोल रहे थे सिलेबस में चेंज होगा, तो मैंने पहले ही बता दिया था कि सिलेबस में किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं होने वाला है, और आप देख सकते हो वही चीज़ इस बार हुई है। ठीक है, कुछ चीज़ें हम आपको already time to time inform करते रहते हैं, वही चीज़ें यहाँ पे हो रही है। देखो चौदह अगस्त से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और जो कि बारह सितंबर तक आपके भरे जाएंगे। लास्ट डेट का इंतजार मत करना, लास्ट टाइम पे वेबसाइट में प्रॉब्लम होती है, फॉर्म को टाइम से ही भर देना। फॉर्म कैसे भरना है उसके लिए आपको जाना होगा एसएसओ पर, तो S S O dot Rajasthan dot government dot in पर जाना है। यहाँ पे आपको अकाउंट बनाना है। अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा है तो आपका ओ टी आर होगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन। अगर आपने पहले ओ टी आर कर रखा है तो बार बार आपकी फ़ीस नहीं लगेगी। ओ टी आर में सिर्फ पहली बार फीस लगती है आप लोगों की, ये पहले आपको पता होगा, अभी इन्होंने चेंज कर दिया था चीज़ें। ठीक है, तो फोटो वगैरह प्रॉपर अपलोड करना, नहीं ऐसे नहीं कि बिलर वगैरह फोटो और साइन वगैरह, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट होने का डर रहता है। सो आप इस चीज़ को प्रॉपरली ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपकी अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपके लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन, तो इसकी जो चार्जेस वगैरह यहाँ पे दे रखे हैं, देखो छः सौ रुपये जनरल और बाकी चार सौ। ठीक है, और इसके अलावा अगर मेन पॉइंट की हम बात करी जाए तो ये आपका सिलेबस का पैटर्न आ गया यहाँ पे। तो देखो प्री, मेंस और इंटरव्यू, आपका तीन स्टेज में चीज़ें होनी है। वैसे तो हम डिटेल वीडियो में इसके बारे में बताएंगे, अभी शॉर्ट में बता देता हूँ आपको। प्री के नंबर नहीं जुड़ेंगे, मेंस और इंटरव्यू दोनों के बेसिस पे आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। ठीक है, और प्रीलिम्स होगा वो आपका 400 नंबर का होगा, 200 नंबर का आपका जीके वाला पेपर होगा और 200 ही नंबर का आपका सिविल वाला पेपर होगा। मॉर्निंग शिफ्ट में ये हो जाएगा आपका, और दोपहर बाद इवनिंग शिफ्ट या आफ्टरनून शिफ्ट में आपका ये पेपर हो जाएगा। ठीक है, दोनों पेपर में आपको टाइम मिलता है, दोनों एक साथ नहीं होते, दो दो घंटे के बीच में आपके लगभग दो एक घंटे का आपको गैप दिया जाता है। इसमें आपकी राजस्थान की जीके, इंडिया जीके का कुछ पार्ट और साइंस वगैरह चीज़ें पूछी जाती है। ठीक है, मैक्सिमम जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके राजस्थान जीके के होते हैं। यहाँ पे प्रीलिम्स ओनली क्वालिफाइंग नेचर है, अप्रोक्सीमेट पंद्रह टाइम्स कैंडिडेट मेंस के लिए सिलेक्ट किए जाते हैं। प्रीलिम्स होने के बाद में आपके देखो इन दोनों में सौ सौ क्वेश्चन आते हैं, हर क्वेश्चन आपके दो नंबर का हो जाता है, बस ये फर्क है। ठीक है, और आपके उसके बाद मेंस में क्या होता है आपका, वो होता है रिटर्न, प्री ऑब्जेक्टिव है, मेंस आपका रिटर्न होगा कन्वेंशनल, हिंदी सौ नंबर, सोशल एस्पेक्ट सौ नंबर, एक दिन ये पेपर हो जाएंगे आपके और एक दिन आपके सिविल के पेपर वन और पेपर टू हो जाएगा। उसके बाद आपका इन एग्जामों के बाद में जब आप इसको पास कर लोगे तो आपका इंटरव्यू होगा कितने, बहत्तर नंबर का। इसमें भी मिनिमम पासिंग मार्क्स वगैरह यहाँ पे लिखे हुए हैं जो कि कंपलसरी है चीज़ें लाना। ठीक है, तो इंटरव्यू प्लस मेंस के नंबर से आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, ये आपके लिए इसमें चीज़ें हैं सारी। ठीक है, Other State मैंने बता दिया, जनरल की जितनी भी सीट है उस पर Other State पूरे तरह अलाउ है।
काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कि अदर स्टेट के लिए भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, तो आपको थोड़ा सा राजस्थान जी की अच्छी करनी पड़ेगी, तो वो एक आप कर सकते हो। तो ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके स्टेट में जॉब आ रखी है तो आप उसकी तैयारी कीजिए, अदरवाइज आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप ये देख सकते हो, बस आपकी थोड़ी सी मेहनत यहाँ पे एक्स्ट्रा लग जाएगी, ठीक है। और देखो यहाँ पे अभी आपके लिए एक बुक का हमारा काम चल रहा है। सो इसमें ये राजस्थान की बुक है, इसमें आपके अब तक के जितने भी पेपर हुए राजस्थान के, ये जैसे आपके आरपीएससी, RSMSSB, इसके अलावा आरवीयूएनएल जो आपका ये है राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, ठीक है। इसके बाद RCDF Rajasthan cooperation dairy and federation, ठीक है। उसके बाद में आपके डीएलवी, ठीक है, रिको, उसके बाद में आपका हाउसिंग बोर्ड, उसके बाद में आपके ये pollution control board Rajasthan RSPCB, और इसके अलावा आपके इसमें जो ठीक है, एक आपका फॉरेस्टर का पेपर हुआ था, सर्वेयर के ड्राफ्ट्समैन, सर्वेयर और ड्राफ्ट्समैन, ये आपके आरएसएमएस दोनों के बोर्ड के अलग अलग पेपर हुए, इनके भी पेपर इसमें इंक्लूड मिलेंगे आपको। और हमने इसमें कोई भी पेपर आपके छोड़े नहीं है, जहाँ भी आपके सिविल इंजीनियरिंग के क्वेश्चंस आते हैं और कुछ टाउन प्लानिंग के पेपर है उसको भी इनमें इंक्लूड किया गया है, क्योंकि उसमें भी आपके सिविल का आधा पार्ट आता है, तो सिविल वाले क्वेश्चंस वहाँ पे भी हमने इंक्लूड किए हैं। सो ये बुक पे काम चल रहा है, ये आपको जल्द मिल जाएगी, ठीक है। और जैसे आप चैनल से टच में रहिए, आपको जल्दी इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। मार्केट में काफ़ी सारी बुक आप देख लो, और लेकिन पेपर्स उनमें कवरअप नहीं है सारे। तो अगर आप देखो इतने पेपर कर लोगे ना आपके, तो आप खुद सोच सकते हो कि कितने ज़्यादा क्वेश्चंस आपके तैयार हो जाएंगे। तो इसलिए आपके लिए PYQ main important है। क्वेश्चन का पैटर्न क्या सा रहता है वो आपको प्रीवियस ईयर पेपर से ही पता लगेगा, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट होगा वो हम आपको जल्द बता देंगे। वीडियो में आप कमेंट करके आपका कोई भी क्वेश्चन है वो आप पूछ सकते हो, ठीक है। आप बस ये है कि आपको वीडियो में जो सवाल का मैं जवाब दे चुका हूँ उसके अलावा कोई आपका क्वेश्चन होना चाहिए। दूसरी चीज़, इसके जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं वो आपको विथ सॉल्यूशन, हम वीडियो सॉल्यूशन सॉरी इनके जो वीडियो सॉल्यूशन है वो हम हमारे YouTube चैनल पे करवाने वाले हैं। और प्रीवियस ईयर पेपर की पीडीएफ्स आपको आरपीएससी के सारे की अभी हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो वहाँ से एक लिंक मिलेगा, आप डाउनलोड कर सकते हो।
ऑल्सो आपको हम काफ़ी सारा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाएंगे, तो राजस्थान के लिए इसका एक Telegram Channel बना दिया हमने पर्टिकुलरली, आप वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो आप RPSC AE और RSMSSB JE, क्योंकि आपको पता है RSMSSB JE भी अभी जल्द आने वाला है, लगभग 1000 वैकेंसी होगी पंचायत राज के साथ ऐड होके। सो उसके लिए भी आपका सेम सिमिलर चीज़ें हैं, आपको दोनों एग्जाम को एक साथ लेके चलना है, ठीक है। Thank you.